नमस्कार मैं विभूर गोड और आप देख रहे हैं न्यूस लाइफ IIMT में स्वाद का महासंगराम देश बर के हूम शेफ ने दिखाया कुकिंग का हुनर IIMT विश्व ध्याले में आयजित सोलो वेश कलब की ओर से बैटल आफ हूम शेफ का आयजन किया गया कारिक्रम में लखनव, असम, जैपर, सहारनपर, दिल्ली और देश भर से आयए वेशन बनाने के एक्सपर्ट्स ने अपनी पाक कला का प्रदर्शन किया प्रतियोगिता में आयए शेफ ने देश भर के सभी तरह के स्वाद को परोसा कारिक्रम में किचिन यूज ग्रोसरीज का भी प्रदर्शन किया गया सोलो कलब की वर्षा गर्ग ने कारिक्रम का संचालन किया प्रतियोगिता में अपने स्किल्स और अस्वादबर महारत की बदौलत तनुमितल पहले और मीनु आउज़ा दूसरे स्थान पर रही केरल पहुँचे पीएम मोदी वाइनाड में भूस खलन से प्रभावित लोगों का हाल जाना वाइनाड के पूर्वसांसद राहुल गांधी ने भूस खलन के बाद प्रभावित प्षेत्र का दौरा करने के लिए प्रधान मंत्री मोदी को धन्यवाद दिया और उमीद जताई की वाइनाड भूस खलन को राष्ट्रिय आपदा घोशित किया जाएगा बीती 30 जुलाई को वाइनाड में बड़े पैमाने पर हुए भूस खलन में 400 से अधिक लोगों की जान चली गई जबकि 1500 लोग अभी भी लाबता है अमेरिकी फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च का एलान भारत में कुछ बड़ा होने वाला है अमेरिकी शॉर्ट सेलर फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च ने एक और चेतावनी दे कर सबको हैरान कर दिया है हिंडनबर्ग रिसर्च ने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए भारतिये कम्पनी से जुड़े एक और बड़े खुलासे का एलान किया है हिंडनबर्ग रिसर्च ने लिखा कि भारत में कुछ बड़ा होने वाला है हालां कि क्या बड़ा होने वाला है इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है इससे पहले जनवरी 2023 में हिंडनबर्ग रिसर्च ने अडानी समूव पर निशाना साथते हुए रिपोर्ट जारी की थी जिसके बाद अडानी ग्रुप के सभी शेरों में बड़ी गिरावट आई थी इससे गौतम अडानी दुनिया के नंबर दो अरबपती बनने के बाद 36 नंबर पर खिसक गए थे केंद्रिय सड़क परिवान मंत्री नितिन गड़करी ने पंजाब के मुख्य मंत्री भगवन्तमान को चेतावनी भरा पत्र लिखा है गड़करी ने लिखा कि अगर राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिती नहीं सुधरती है तो NHAI 14,288 करोड रुपे की लागत के आठ और हाइवे प्रोजेक्ट रद कर देगा नितिन गड़करी ने यह पत्र दिल्ली अमरित सर्क कटरा एक्सप्रेस वे पर हो रही हिंसक घटनाओं का संग्यान लेते हुए लिखा है गड़करी ने पत्र के साथ हमलों की तस्वीरे भी साजा की है और इस मामले में मुख्यमंत्री भगवंत मान से विक्तिगत हस्तक शेप की मांग की है गड़करी ने कहा कि राज्य सरकार तुरंट सुधारात्मक कदम उठाए, FIR दर्ज करे और दोशियों के खिलाफ कड़ी कारवाई करे जिससे भविश्य में ऐसे घटनाओं को रोका जा सके भारत के लिए बंगलादेश सीमा पर धर्म संकट, शरण के लिए पानी में खड़े रहे हिंदू बंगलादेश में शेख हसीना के सत्ता छोड़ने के बाद बदले हालात ने भारत के सामने धर्म संकट पैदा कर दिया है सत्ता परिवर्तन के बाद लगातार अल्पसंक्यक हिंदूं को निशाना बनाया जा रहा है ऐसे में बांगलादेश में रहने वाले हिंदूं को भारत ही सबसे सुरक्षित पनाहगा नजर आ रहा है लेकिन भारत इन हालात में उनका स्वागत करने की स्थिती में नहीं है वहीं हजारों बांगलादेशी हिंदू अपनी जान बचाने के लिए भारतिय सीमा पर पहुँच रहे है सीमा सुरक्षाबल ने कहा कि Border Guards बांगलादेश के जवानों ने बांगलादेशियों को वहां से हटा दिया बांगलादेश में हिंदू विरोधी हिंसा पर अमेरिकी सांसद चिंतेट विदेश मंत्री को लिखा पत्र बांगलादेश में हिंदूओं के खिलाफ हिंसा पर अमेरिकी सांसद राजा कृष्ण मूर्ती ने गहरी चिंता व्यक्त की है उन्होंने विदेश मंत्री एंटरी ब्लिंकन से हिंदूओं के खिलाफ हिंसा रोकने और इसके लिए जिम्मेदार लोगों को सजा दिलाने के लिए अंतरिम सरकार से संपर्थ करने का आगरह किया है बांगलादेश हिंदू बौध इसाई एकता परिशत ने बताया कि इस सपता देश के 64 में से 45 जिलों में ज्यादातर हिंदू घरों और मंदिरों को निशाना बनाया गया है सैकडो हिंदू बांगलादेश से भाग कर भारत आने का प्रयास कर रहे हैं अमेरिके सांसद राजा कृष्ण मूर्थी ने कहा कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है 2021 में हिंदू विरोधी दंगों में 9 लोगों की जान गई थी और सैकडो घर, कारो बार्वा मंदिर नश्ट हो गए थे 2017 में 107 हिंदू की मौत हो गई थी और 37 लोग लापता हो गए थे गाजा के दाराज जिले में एक स्कूल पर इसराईली हमले में करीब 100 लोग मारे गए हैं अल जजीरा की रिपोर्ट के अनुसार मरने वालों में महिलाएं, बच्चे और बजर्ग शामिल हैं इस स्कूल में कई लोगों ने शरंड ले रखी थी स्थानिय लोगों के अनुसार सुबह एक के बाद एक तीन रॉकेट स्कूल पर गिरे, इससे वहां आग लग गई वहीं इसराइली सेना का दावा है कि अल तबीन स्कूल का इस्तेमाल हमास ऑफिस के रूप में किया जा रहा था उसमें हमास के कई आतंकी मौझूद थे ये हमला आम नागरिकों पर नहीं किया गया है दूसरी ओर हमास प्रवक्ता महमूद बासल ने कहा कि हमले में करीब सौ लोग मारे गए हैं और कई लोग घायल हुए हैं कॉंगो, केन्या, रवांडा और युगांडा समेत दस अफ्रीकी देशों में मंकी पॉक्स वाइरस का कहर बरप रहा है इसे देखते हुए विश्व स्वास्त संगठन ने इमर्जनसी बैठक बुलाई डबल्यो एचो की आशंका है कि यह वाइरस दुनिया के अन्य देशों में भी फैल सकता है कॉंगो के पडोसी देशों में नया स्ट्रेन पाया गया है जिसने विश्व स्वास्त संगठन की चिंता को और बढ़ा दिया है वहीं जैसे जैसे मंकी पॉक्स वाइरस अफ्रीकी देशों में फैल रहा है वैसे वैसे भारत में भी लोगों के चिंता बढ़ रही है यह एक संक्रामक बेमारी है जो संक्रमित व्यक्ति या जानवर के संपर्क में आने से होती है मंकी पॉक्स वाइरस का संबंध और्थो पॉक्स वाइरस परिवार से है जो चेचक की तरह दिखाई देता है इसमें वेरियोला वाइरस भी शामिल है